साथ यह मुख्यमंत्रियों और मुख्यनायद्यूसों कि यह जॉइन कॉन्फरनस पहले भी होती आई है और उनसे हमेशा देश के लिए कुछ न कुछ नए विचार भी निकले हैं लेकिन ये इस बार ये जो आयोजन अपने आप में और भी ज्यादा खास है आज ये कॉन्फरन्स एक ऐसे समय में हो रही है जब देश अपनी आजहादी का अम्रित महुत्सों मना रहा है आजहादी के इन पचातर सालों ने जुडिशरी और एक्जूटिव दोनों के ही रोल्स और डिस्पॉंसिमिलिटीज को निरंतर स्पष्ट किया है जहाँ जब भी जरूरी हुआ देश को दिशा देने के लिए ये रिलेशन लगातार इवॉल्व हुआ है आज आजहादी के अमरित महोत्सों में जब देश नए अमरित संकल पर ले रहा है नए सपने देख रहा है तो हमें भी भविश्की तरब देखना होगा 2047 में जब देश अपनी आजहादी के सो साल पूरे करेगा तब हम देश में कैसी न्याज भवस्ता देखना चाहेंगे हम किस तरह अपने जुडिसल सिस्टिम को इतना समर्थ बढाएं कि वो 2047 के भारत के अकांख्शाओं को पूरा कर सके उन पर खरा उतर सके ये प्रश्ण आज हमारी प्रात्विक्ता होना चाहिए अम्रित काल में हमारा भीजन एक ऐसी न्याज भवस्ता का होना चाहिए जिसमें न्याज सुलब हो न्याज परीत हो और न्याज सब के लिए हो